नमस्कार दोस्तों, जैन कुकिंग बेकिंग क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बना रहे हैं ये बढ़िया मूंग दाल कचौरी गर्मा गर्म क्रिस्पी मूंग दाल कचौरी। इसके लिए हमने आधा कप मूंग मोगर लिया है। मूंग की दाल है ये बिना छिलके वाली, और इसे धोकर अच्छे से हमने गला लिया है। आधे घंटे के लिए हम गला देते हैं और फिर गैस पर रखेंगे। दो से तीन मिनट हम इसे उबाल लेते हैं। ये गल रही है तब तक हम एक पैन में तेल डालते हैं। उसमें थोड़ा सा जीरा डाला, एक चम्मच सौंफ डाली और दो टेबल स्पून बेसन डालकर अच्छे से भून लेंगे। खुशबू आने तक भुनेंगे, फ्लेम को स्लो रखेंगे। एक से दो मिनट लगेगा। उसके बाद हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ हल्दी, वन फोर्थ गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक डाल के सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन लौंग लेकर कूट कर वो भी डाल देंगे और सबको मिक्स करने के बाद जो मोगर हमने गला के रखा है, उबाल के रखा है, वो भी हम इसमें डाल देंगे। सबको मिक्स कर कर ढककर दो मिनट पका लेंगे और ठंडा होने के लिए अलग रख देंगे। उसके बाद हम एक बाउल में एक कप मैदा लेंगे, उसे छान लेंगे, डेढ़ टेबल स्पून ऑयल डालेंगे, वन टीस्पून नमक डालेंगे और मिक्स करके मीडियम सॉफ्ट डो हम इसे लगा लेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे और न बहुत ढीला और न बहुत कड़क आटा लगा लेंगे। आटा गूँथने के बाद हम उसे 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे और उसके बाद हम इसे लोई काट लेंगे। लोई काटने के बाद इसमें करीब आठ से दस हमारी कचौरी बनेगी और जो मसाला है वो करीब पंद्रह कचौरी उसमें से निकाल सकते हो आप। इसके बाद हम एक बॉल लेंगे और उसे थोड़ा सा बड़ा करते हुए ये मसाले की गोली रखकर, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, अच्छे से पैक करेंगे। ध्यान रखें कि मसाला दो परत के बीच में नहीं आए तो फूटने का, खुलने का कोई डर नहीं रहेगा आपका। अच्छे से पैक करें और इसका एक सीक्रेट है कि जो जॉइंट है वो हमारा आ, हमेशा तेल में नीचे की साइड होना चाहिए। इसका फूटने का एक मेजर कारण यही होता है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी कचौरी कभी भी नहीं तेल में खुलेगी। तो आप ध्यान रखें कि जो हमारा जॉइंट वाला पोर्शन है हमेशा तेल में नीचे की साइड में रहे और इस तरह से हम बिल्कुल गुनगुने तेल में, बहुत ज़्यादा गर्म हमको नहीं करना है, एकदम गुनगुने तेल में सारी कचौरी हम डाल देंगे।
फ्लेम को स्लो रखेंगे। शुरुआत में एक आध मिनट हम इसे टच नहीं करेंगे, थोड़ा फूलने लगेगी। उसके बाद हम इसे पलट देंगे और गैस की फ्लेम को भी थोड़ा हाई कर देंगे और इसी तरह से हम उलट पुलट करके इसे अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं अच्छा कलर आ गया हमारा और हम इसे निकाल लेते हैं। गैस की फ्लेम को यहाँ पर कम नहीं करें, इसकी वजह से आपकी कचौरी में तेल भर जाता है। आप गैस कम करके फिर निकालते हैं तो आपकी कचौरी में तेल भर जाता है। तो कभी भी आप फ्लेम को कम नहीं करें, तेज़ आंच में ही इसे बाहर निकालें तो आपकी कचौरी में कभी भी तेल नहीं भरेगा। तो ये लीजिए बढ़िया गर्मा गर्म बारिश के मौसम में कचौरी बहुत ही आसान तरीके से बनाई है। इस तरह से आप बनाएंगे तो आपकी कचौरी कभी भी फूटेगी भी नहीं और तेल वाली भी नहीं बनेगी। तो ये लीजिए बढ़िया गर्मा गर्म मूंग दाल कचौरी, एकदम क्रिस्पी खस्ता। लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।